पीट पीछे मारी गोली उनको, पीछे से यहां मारी और मुझे बार निकली उनकी गोली, ऐसे गोली मारी, सामने आते न तो चीर फार देते मेरे पापा, मुझे पता है न, उनको कोई ऐसे ही नहीं मार सकता था, ना वो यूँ ही मरने वालों में से थे, वो थे नहीं ऐसे, कि वो यूही मर जाते, उनको मारना कोई असान बात नहीं थी, वो बोलेंगे कि सरपंची, मैं जानती हूँ मेरे पापा क्या थे, उनको मारना कोई असान बात नहीं थी, जो इनसान पता है कि पूरी, उनको किसी सरपंच को पता नहीं होता है कि कश्मी जी हां वो काम कर रहे हैं, जो वो बेधाड निकल जाते थे पूरे कश्मीर को घूमने के लिए, उनको मारना कोई असान बात थी क्या, वो पूरी फामली को अपनी responsibility में लेके जाते थे, कि मैं हूँ तुम्हें कुछ नहीं होगा, उनको मारना असान बात है, पीछे से गोली मारी उन्होंने, मेरे पापा को, कायर है वो, उनको पता था, कि ऐसे नहीं होने वाला आजे बारती को कुछ, हमें छुपके वार करना पड़ेगा, और सर, हर इंसान जब पापा ने security मांगी भी थी, बीच में जब पापा ने security मांगी भी थी, मैं जग जानती हूँ, वो अपने लिए नहीं डरे, family, क्यो मेरे को पता है मैं जब unconsciousness से बाहर आई थी मैंने बोला था आपको कुछ feel नहीं होता जब आप लोग यू चले जाते हैं ना तब आपको कुछ feel नहीं होता है पता है मुझे कुछ feel नहीं होता है ताभी मुझे मरने से डर नहीं लगता but the thing is family के लिए डरता है इंसान हर इंसान डरता है family के लिए मैं अभी मेरे को भी अपनी family की चिंता है मैं बेदोहर से बोल रही हूँ क्योंकि मैं बाकियों को जगाना जा दे हूँ government को जगा रही हूँ मैं करो कुछ